हे दोस्तों, अभी मैं आपके साथ एक सिंपल सा गेम खेलने वाला हूँ, एक क्वेश्चन पूछने वाला हूँ जिसका आंसर आपको देना है, ठीक है? स्क्रीन पे अभी आपको एक इमेज दिख रही होगी, आप बताओ ये इमेज में आपको क्या दिख रहा है या फिर क्या-क्या दिख रहा है, कमेंट करके ज़रूर बताना। चलो एक और इमेज लेते हैं, ये इमेज में आपको क्या दिख रहा है बताओ, कमेंट करो फिर मैं आपको बताता हूँ। देखो पहली नज़र में मुझे तो यहाँ पे सिर्फ एक लड़की दिखी थी जो कहीं और देख रही थी, राइट, उसकी नाक आँख ये है। बट फिर मैंने ज़रा गौर से देखा और I think आप भी ज़रा गौर से देखोगे तो यहाँ पे एक और इमेज छुपी हुई है। इमेज एक बूढ़ी औरत की, ये है उसकी आंखें, ये है उसका मुंह और ये है उसकी झुर्रियाँ, है ना इंटरेस्टिंग। अब ये सारे इमेजेस में पर्पसली ऐसा था कि यार एक ही फोटो है लेकिन उसमें दो चीज़ छुपी हुई है, ऐसा पर्पसली करा गया है। बट कई बार ऐसा भी होता है कि पर्पसली चीज़ें नहीं करी गई होती है बट फिर भी हमें उसमें दो चीज़ें दिखती है या और चीज़ें दिखने लग जाती है। वेल, इस इफेक्ट को बोलते हैं Pareidolia. कभी आपने बचपन में ये चीज़ करी है? मैंने तो बहुत बार किया है। जब मैं बादलों को देखता था और बादलों के अंदर कुछ शेप्स बनाने की कोशिश करता था, या फिर बादलों के अंदर मुझे कई बार जानवर दिखते थे या रैबिट दिखता था, कुत्ता दिखता था। आपको भी कभी ऐसा दिखा है? वेल, ये चीज़ भी अगेन Pareidolia ही है। इसके कुछ और इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल्स आपको बताता हूँ। एक ओपेरा सिंगर थी जिसने अपनी वॉइस रिकॉर्डिंग करी थी। अब वॉइस रिकॉर्डिंग जब उसने वापस से सुनी तो उसको कुछ अनजानी सी आवाज़ें भी सुनाई देने लग गई उसके अंदर, जो बहुत ही अजीब सा पैटर्न उसे लगा, जो उसे एक ऊपर वाले का दिया हुआ साइन लगा। ऐसी एक औरत ने एक बार एक बर्न्ट टोस्ट में वर्जिन मैरी का फोटो देख लिया। आपको भी शायद दिख रहा होगा राइट इस इमेज में। या फिर ये वाला फोटो देखो, ये फोटो मार्स का है लेकिन इसके अंदर भी आपको एक इंसान का चेहरा दिख रहा होगा। अब ऐसा होता क्यों है? क्यों हम लोग हमेशा हर जगह पैटर्न्स देखते रहते हैं? वेल, इसके पीछे एक psychology का कॉन्सेप्ट है जिसे बोलते हैं Clustering Illusion. हमारा जो दिमाग है ना वो हमेशा पैटर्न फाइंड आउट करने की कोशिश करता रहता है। अब कई बार ये चीज़ हमारे लिए अच्छी होती है बट कई बार ये अच्छी नहीं होती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल फाइनेंशियल मार्केट में कई बार लोग है ना ऐसी जगह पे पैटर्न्स ढूंढने लग जाते हैं और मार्केट को प्रेडिक्ट करने की कोशिश करते हैं उन पैटर्न्स के बेसिस पे, जबकि वो पैटर्न सच में काम करते हैं, है नहीं है, इसका कोई सॉलिड प्रूफ नहीं होता। ऐसी वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे भी हो चुका है, जब लंदन वाले प्रेडिक्ट कर रहे थे अगला बॉम्ब का टारगेट कहाँ हो सकता है, जो अगेन नहीं हुआ। आप बोल सकते हो ये सब चीज़ें जानलेवा हो सकती है, इसीलिए इससे भी आपको बच के रहना चाहिए। ना अभी मैं आपके साथ ऐसी आठ और क्वेश्चन शेयर करने वाला हूँ, जो क्वेश्चंस आपसे थोड़े बहुत रिलेटेबल होंगे। रिलेटेबल होंगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। प्लस ये आठ क्वेश्चंस आपको आठ अलग अलग psychological Lessons भी सिखाएंगे एक अमेजिंग बुक से जिसका नाम है the art of thinking clearly. इस बुक के और भी कई सारे इंटरेस्टिंग psychology के fallacies मैंने पहले भी बताए हैं अपने अलग अलग दो वीडियोज़ में, जिसके लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। बट अभी स्टार्ट करते हैं उन आठ क्वेश्चन से, जिनमें से देखते हैं आप कितनी सारी चीज़ें फेस कर चुके हो। अच्छा, अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ। कभी आपने ऐसे देखा है कि एक फुटबॉल मैच चल रही है, वहाँ पे आपकी टीम के अगेंस्ट समझो पेनल्टी किक मिली है, सामने की टीम वाला जो इंसान है वो एक पेनल्टी की किक मारता है और जो गोली है आपका वो लेफ्ट या राइट में कूद जाता है, जबकि जो किक करी गई होती है वो सीधा एकदम मिडल में करी गई होती है। और आप सोचते हो कि यार शिट, उसको हिलना ही नहीं चाहिए था, उसको तो जगह पे रहना चाहिए था और गोल बच जाता, बराबर है।
ऐसा ही कुछ आपको याद है चक दे इंडिया मूवी में भी हुआ था, जब शाहरुख खान उसे इशारों इशारों में समझा रहा था कि यहाँ नहीं कूदना, वहाँ नहीं कूदना, जगह पे रहना, इसका पैर तो लेफ्ट तरफ है और ये राइट की तरफ घुमा है, अरे या अल्लाह ये तो बीच में ही मारने वाला है। तो वेल ऐसा आपने कभी ना कभी देखा होगा और आपको शायद चिढ़ भी हुई होगी कि यार इसको कूदना नहीं चाहिए था। बट आप एक स्टेप पीछे जाके सोचो, अब वापस एक और इमेजिन करो, पेनल्टी किक है, अभी जो गोलकीपर है वो वहीं का वहीं खड़ा रहा, लेकिन जो पेनल्टी किक मारने वाला है उसने लेफ्ट के कॉर्नर में किक मार दी और गोलकीपर वहां से टच से मस नहीं हुआ, वो वहीं पे खड़ा था। आप बताओ आपको कौन से सिचुएशन में ज़्यादा चिढ़ होगी? वेल टू बी ऑनेस्ट ये वाली सिचुएशन में आपको लगेगा कि यार गोलकीपर को हिलना तो चाहिए था जगह से, जगह पे ही खड़े रह गया। वेल ये चीज़ मैंने भी कई बार नोटिस करी है और इसीलिए आप नोटिस करना ज़्यादातर जो गोलकीपर्स होते हैं ना वो लोग राइट में या तो लेफ्ट में कूदते ही कूदते हैं, और ये होता है because of a psychological concept जिसे बोलते हैं Action Bias. कई बार इंसानों को लगता है ना कि हम अगर कुछ नहीं करेंगे तो वो सबसे वर्स्ट चीज़ है, जबकि अगर हम लोग कुछ तो ट्राई करेंगे, या तो लेफ्ट में कूद जाएंगे या तो राइट में कूद जाएंगे, भले से गलती करेंगे बट स्टिल वो बेटर है कंपेयर टू जगह पे खड़े रहने के। और ये fallacy है ना कई बार आपको देखने मिलेगी। कई बार पुलिस आप देखना ऐसे झगड़े में घुस जाती है जहाँ पे शायद उन्हें इन्वॉल्व होने की इतनी ज़रूरत नहीं थी, या फिर आप देखना कई बार जो डॉक्टर्स होते हैं वो लोग इस बायस की वजह से कई बार दवाइयाँ लिख के दे देते हैं, जबकि जब वो लोग टेस्ट करते हैं तो कुछ और रिपोर्ट आती है और फिर उन्हें कोई दूसरी दवा देनी पड़ती है। Action Bias है ना वो कहीं ना कहीं यही करता है, वो हमें ऐसा दिखाता है कि एक्शन लेना हमेशा अच्छा होता है, बट आप खुद भी नोटिस करना, कई बार आप नोटिस करना, कई बार दो लोगों का झगड़ा होता है, तीसरा बंदा उसके अंदर घुस जाता है, आप उसके अंदर में भी घुस जाते हो और फिर वो दोनों से हट के चीज़ें आपके ऊपर आने लग जाती है कि तू क्यों बीच में आ गया। या फिर आपका बीवी से झगड़ा हो जाता है, बीवी आपको कुछ बोल देती है, आपकी गर्लफ्रेंड आपको कुछ बोल देती है, फिर आप उसको बहुत सारी चीज़ें बोल देते हो, झगड़ा हो जाता है और फिर आप सोचते हो कि यार इससे अच्छा छुपी हो गया होता पाँच मिनट के लिए तो इतना चीज़ें बिगड़ती नहीं, राइट। और अगेन ये सारी चीज़ें होती है Action Bias की वजह से, because हमें कई बार ऐसा लगता है कि यार एक्शन लेना बहुत ज़रूरी है, जबकि आज के टाइम पे हमेशा ऐसा करना ज़रूरी नहीं है। अब आते हैं नेक्स्ट fallacy पे। अगेन आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने यार बहुत बड़े बड़े गोल्स अपने लिए सेट किए हैं, मे बी न्यू ईयर के टाइम पे, या कभी तो आपको जोश आ गया कोई वीडियो देख के और आपने फिर प्लान बनाना स्टार्ट किया कि कल से मैं इतने बजे उठूंगा, एक्सरसाइज करूंगा, जर्नलिंग करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, और आप अपना एक परफेक्ट डे पूरा प्लान कर लेते हो। और फिर क्या होता है, दूसरे दिन शायद आप वो करते भी हो, बट कुछ दिन बाद ही वो सारे का सारा प्लान ठुस हो जाता है। आप जितनी भी चीज़ें आपने प्लान करी थी एकदम अच्छे से डिटेल में, वो सारी चीज़ें नहीं हो पाती है। ऐसा क्यों होता है? वेल, इसके पीछे का रीज़न है Planning fallacy. Planning fallacy में आप नोटिस करना कई बार हम लोग ना ओवर ऑप्टिमिस्ट हो जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कुछ स्टूडेंट्स से ना ये पूछा गया था कि आपको ये रिसर्च कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा, और उनको दो डेडलाइंस दी गई थी। एक उनके रियलिस्टिक डेडलाइन उन्हें बोला था कि आप एक रियलिस्टिक डेडलाइन दो हमें, और दूसरा बोला गया था वर्स्ट केस सिनेरियो डेडलाइन दो। अब इसमें बात क्या आई, जिन लोगों को ना रियलिस्टिक डेडलाइन पे सिर्फ थर्टी परसेंट लोग ही थे जो लोग अपनी रियलिस्टिक डेडलाइन मीट कर पाए, जबकि जो एवरेज स्टूडेंट था उनको पचास परसेंट ज़्यादा टाइम लगा उनके वर्स्ट केस सिनेरियो के डेडलाइन से भी ज़्यादा टाइम। ऐसा कई बार होता है। कई बार आप किसी फ्रीलांसर को या किसी दोस्त को कोई काम बोलते हो कि यार कितने टाइम में हो जाएगा, वो पूरा आपको बोलता है कि यार दो दिन में हो जाएगा, बट दो दिन बाद आप फ़ोन करते हो तो आपको मालूम पड़ता है कि यार आधा काम भी नहीं हुआ है। ये सब होता है because कई बार हम लोग प्लान नहीं कर पाते हैं प्रॉपरली। प्रॉपरली क्यों नहीं कर पाते हैं? दो रीज़न की वजह से। पहला है Wishful thinking. हम लोग है ना हमेशा Wishful thinking करते हैं, जिसके ऊपर इलॉन मस्क का भी ये वीडियो देखो।
One of the biggest mistakes people generally make, and I'm guilty of it too, is wishful thinking. You know, like you want something to be true, even if it isn't true. Um, and so you ignore the things that, uh, you, you ignore the real truth because of what you want to be true.
जब हम चाहते कि हम सक्सेसफुल होना, तब हम लोग है ना हर चीज़ बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्ट होकर देखने की कोशिश करते हैं कि हाँ यार वैसे तो सौ में से निन्यानवे लोग फेल हो जाते हैं इस बिजनेस को करने में, लेकिन मैं वो एक इंसान बनूंगा जो फेल नहीं होगा। बेसिकली Wishful thinking हम लोग ज़्यादा करने लग जाते हैं। या फिर दूसरा रीज़न होता है Tunnel vision. हम लोग पूरा फोकस करते हैं कि हाँ मैं सुबह में उठूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, और सारे प्लान्स जो हम लोग करते हैं स्पेसिफिक हो गए वो Tunnel vision के हिसाब से करते हैं। फोकस हमारा उन कामों पर ही रहता है, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि ज़िंदगी बहुत अनएक्सपेक्टेड चीज़ है। हो सकता है कि हमारी तबीयत ख़राब हो जाए, हो सकता है कि घर से भी कोई काम आ जाए हमें, और ये सारे रीज़न की वजह से Planning fallacy हमें परेशान करती है, जिसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए। तो अब इससे लड़ने के लिए क्या कर सकते हैं? Well first look at the past. देखो कि पहले भी क्या कोई ऐसी चीज़ हुई है जहां आपने ओवर कमिट कर दिया था और आपको ज़्यादा टाइम लग गया था। अगर हाँ तो इस बार ज़रा संभल के प्लान करो। अब आते हैं नेक्स्ट fallacy पे, जिसे बोलते हैं Ellsberg paradox. अगेन क्वेश्चन आता है कि आपको ना हज़ार डॉलर जीतने का चांस मिलने वाला है। हज़ार डॉलर आप कैसे जीतोगे? वेल आपके सामने ना दो बॉक्स दिए गए हैं, ठीक है। दोनों बॉक्स में सौ सौ बॉल्स हैं। पहले बॉक्स में पचास लाल बॉल है और दूसरे काले बॉल है। दूसरे बॉक्स में कितने रेड बॉल है, ब्लैक बॉल है, ये आपको नहीं पता है। अब आप बताओ इन दोनों बॉक्सेस में से आपको ना एक बार ही चांस मिलेगा अपना हाथ डाल के बॉल निकालने का, तो आप कौन सा बॉक्स चूज़ करोगे, बॉक्स ए या फिर बॉक्स बी? वेल जब ये एक्सपेरिमेंट करा गया था ना तो मैक्सिमम लोगों ने बॉक्स ए चूज़ किया। शायद आपने भी किया होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको लग रहा है कि आपको ज़्यादा पता है, आपको पता है कि पचास रेड है, पचास ब्लैक है, मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है, इसलिए चलो इसके अंदर ही डालते हैं। बट ये चीज़ इतनी लॉजिकल नहीं है। क्या पता जो बॉक्स बी था उसके अंदर शायद नाइन्टी नाइन रेड बॉल थे और सिर्फ एक ही ब्लैक बॉल था, या फिर एक भी ब्लैक बॉल नहीं था। बट स्टिल हम लोग बी बॉक्स पे इतना ध्यान नहीं देंगे क्योंकि हमें उसके बारे में नहीं पता था। और यहीं पे एक पैराडॉक्स आता है जिसे बोलते हैं Ellsberg paradox, और जो हमें रिस्क और अनसर्टेनिटी का डिफरेंस समझाता है। देखो जब भी हम लोग है ना एक कॉइन टॉस करते हैं तो या तो हेड्स आएगा या तो टेल्स आएगा। अगर आप इसके ऊपर बेट करोगे तो आपके अंदर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस रिस्क है। बट अनसर्टेनिटी क्या होती है कि कल बारिश होगी कि नहीं होगी। अनसर्टेनिटी के हिसाब से ना कई बार हम चीज़ें प्रेडिक्ट नहीं कर पाते हैं और वो हमें बहुत ज़्यादा डरावनी लगती है। इसलिए आप देखना कई बार है ना हमें ना कितनी भी कोई चीज़ रिस्की हो, अगर हमें उसके बारे में ज़्यादा नॉलेज होगी, ज़्यादा चीज़ें पता होगी, तो हम लोग उसकी तरफ ज़्यादा जाएंगे, जबकि अनसर्टेनिटी की तरफ हम ज़्यादा नहीं जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर देखिए बताओ तो जॉब में भी बहुत सारे रिस्क होते हैं, लेकिन लोगों को एक सर्टेनिटी रहती है कि हाँ जॉब में तीस दिन काम करेंगे तो हमें सैलरी मिल जाएगी, जबकि वहीं बिजनेस में अनसर्टेनिटी होती है, इसीलिए लोग बिजनेस की तरफ नहीं जाते हैं, जबकि एक्चुअल में कई बार आपका बिजनेस करना भी अच्छा हो सकता है। तो ये डिफरेंस भी आपको समझना ज़रूरी है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, या फिर नेक्स्ट बायस जिसे बोलते हैं हाइंडसाइट। अच्छा, थोड़ा रिलेट कर पाने की कोशिश करना ये क्वेश्चन के साथ। समझो फॉर एग्जांपल आप अपने दोस्त के साथ कहीं जा रहे हो, ट्रिप पे जा रहे हो, और वहाँ पे दो रास्ते आते हैं, एक लेफ्ट की तरफ एक राइट की तरफ। आप चुनते हो राइट वाला रास्ता, आप राइट वाला रास्ता चुन लेते हो, जिसके बाद वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा ट्रैफिक मिल जाता है। और फिर आपका दोस्त आपको बोलता है कि अरे यार मुझे तो पता था तेरे को ये राइट वाला रास्ता नहीं लेना चाहिए था, यहाँ पे बहुत ट्रैफिक रहता है। बट इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है पता है, अगर हम लोग लेफ्ट रास्ता चुनते और वहाँ ट्रैफिक हो जाता तो भी ये जो दोस्त था ना वो यही बोलता, लेफ्ट वाला रास्ता तो लेना ही नहीं चाहिए था, राइट वाला रास्ता बहुत अच्छा होता है। ऐसी चीज़ आपने कई बार नोटिस करी होगी कि हमारे पेरेंट्स या फिर हमारा रिलेटिव या फिर हमारे दोस्त जब कोई चीज़ें हो जाती है तो वो लोग बोलते हैं कि यार मुझे तो पता था यार इतना लेट गाड़ी नहीं निकालनी चाहिए थी, या फिर मुझे तो पता था यार उसे पैसे नहीं देने चाहिए थे, बट फिर भी हमने दे दिए। अब ये जो हरकत होती है ना उसे बोलते हैं Hindsight Bias. जब चीज़ें हो जाती है उसके बाद हम लोग श्योरली बोलते हैं कि हाँ ये तो होना ही था, यार इंडिया का तो मैच हारना ही था, मुझे तो पहले से पता था। बट टू बी ऑनेस्ट उन्हें पहले से नहीं पता था, ना ही आपको पता था ना ही उसे पता था, और इसे ही बोलते हैं Hindsight Bias, जिससे आपको बच के रहना चाहिए। अब आते हैं एक और इंटरेस्टिंग fallacy पे जो है प्राइमेसी वर्सेस Recency Effect. आपने कभी कोई ऐसी मूवी देखी है जिसका मैक्सिमम पार्ट आपको काफ़ी बोरिंग लगा, लेकिन क्योंकि उसका एंडिंग अच्छा था इसलिए आपको वो मूवी बहुत पसंद आई? वेल ये चीज़ मेरे साथ हो चुकी है। एक मूवी मैंने देखा था द सिक्स्थ सेंस। अभी मैं बोलूँगा कि वो मूवी बहुत अच्छी थी, हमें वो मूवी बहुत ज़्यादा अच्छी इसलिए भी लगी, उसके पीछे ये इफेक्ट का है जिसे बोलते हैं Recency Effect. देखो जब भी हम लोग कुछ चीज़ें एक्सपीरियंस करने जाते हैं, कोई काम करने जाते हैं, तो हमें ना उस चीज़ का स्टार्टिंग और एंड सबसे ज़्यादा याद रहता है और उसके बेसिस पे हम डिसीजन लेते हैं कि वो चीज़ अच्छी थी कि नहीं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई मूवी थी, उसका स्टार्टिंग अच्छा था और एंड अच्छा था तो हमें पूरी मूवी अच्छी लगेगी, जबकि भले से बीच में वो कितनी भी ख़राब हो। अब मैं नहीं बोल रहा हूँ द सिक्स्थ सेंस मूवी अच्छी नहीं है, अच्छी है, बट मैं बता रहा हूँ कि ये एक fallacy है हमारे दिमाग में। अगर आप कोई ट्रिप पे गए हो, ट्रिप की स्टार्टिंग बहुत अच्छी थी और एंड बहुत अच्छा था, तो बीच में कितनी भी मगजमारी हो जाए आप कुछ साल बाद उसको बोलोगे कि यार ट्रिप बहुत अच्छी थी। ऐसी एक और इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन पूछता हूँ, आप जवाब देना। दो लोगों के बारे में मैं आपको कुछ बातें बताने वाला हूँ, आप बताना इन दोनों में से कौन सा इंसान आपको ज़्यादा अच्छा लगा, ठीक है। एलन, एलन बहुत स्मार्ट है, हाँ थोड़ा सा वो स्टबन है, जेलस फील करता है, इंपल्सिव है, बट हार्ड वर्किंग भी बहुत है। वही दूसरी तरफ जो देखते हैं बेन कैसा है। बेन है ना बहुत ज़्यादा जेलस इंसान है, वो हार्ड वर्किंग है, स्मार्ट भी है, बट वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है और इंपल्सिव भी बहुत है। अब आप बताओ इन दोनों में से एलन या बेन कौन सा इंसान आपको ज़्यादा अच्छा लगा? वेल टू बी ऑनेस्ट आप खुद ही नोटिस करना, मैंने दोनों के बारे में सेम बातें ही बोली, बस एलन में मैंने स्टार्ट और एंड उसका अच्छा किया, इसीलिए एलन शायद से आपको थोड़ा बेटर लग रहा होगा। सो वेल अब इस fallacy का आप यूज़ कैसे कर सकते हो? मुझे याद है ना, मैं बचपन में मुझे इस fallacy का यूज़ कहीं ना कहीं टीचर्स ने भी बोला था। टीचर्स ने भी बोला था जब भी आप कोई आंसर लिखते हो ना, उसकी स्टार्टिंग एकदम अच्छे से लिखना और एंड बहुत अच्छे से लिखना, बीच का आप नहीं अच्छे से लिखोगे तो भी चल जाएगा। कंटेंट क्रिएट करते टाइम भी स्टार्ट अच्छा करो, एंड अच्छा करो, तो कंटेंट आपको लोगों को ज़्यादा अच्छा लगेगा। ऐसी कुछ भी चीज़ें कर रहे हो तो अपने फर्स्ट और लास्ट इंप्रेशन पर अगर आप फोकस करोगे तो एक बहुत अच्छा psychology का हैक है जो आपको लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करेगा। अब आते हैं नेक्स्ट psychological हैक की तरफ, जिसके लिए मैं आपसे अगेन क्वेश्चन पूछता हूँ। क्या आप ऐसे इंसान हो जो कई बार जब रील्स देखता है, उसे कोई वीडियो पसंद आता है तो वो उसे सेव करके रख लेता है, because उसे लगता है कि यार वो रील शायद से उन्हें फ्यूचर में काम आएगा। या फिर कई बार आप बुक खरीद लेते हो और फिर आप ये सोचते हो कि जब भी फ्री टाइम मिलेगा आप बुक पढ़ोगे। आप कभी भी पुरानी books नहीं पढ़ते हो बट फिर भी न्यू बुक खरीद लेते हो। या कई बार आप ऐसा करते हो कि आप अपने कई सारे ऑप्शंस खोल के रखते हो, लाइफ में अगर ये वाली चीज़ नहीं हुई तो ये वाली चीज़ कर लूँगा। वेल अगर आप ऐसा करते हो तो इसके पीछे एक fallacy है जिसे बोलते हैं Inability to Close Doors.
आपको पता है एक डोर गेम खेला गया था, psychology का गेम था, जिसमें बेसिकली ऐसा कुछ करा गया था कि उनको ना कुछ डोर्स दिए गए थे जिसमें से उन्हें एक डोर सिलेक्ट करना था जिसके पीछे उन्हें कुछ मिलता। अब ये चीज़ देखी गई ना कि एक बार जब लोग डोर सिलेक्ट कर लेते थे तो उस डोर को गायब कर दिया जाता था। तो जब भी ये चीज़ कर दी जाती थी तो जो लोग थे ना वो लोग चूज़ करने में बहुत डरते थे, उनका जो स्कोर आता था वो कम आता था कंपेयर टू उन लोगों के जिन लोगों को डोर चूज़ करने का मौका मिलता था और उसके बाद उन्हें ऑप्शन दिया जाता था कि कुछ टाइम बाद भी वो अपना जो डोर उन्होंने चूज़ किया है उसको वो लोग स्विच कर सकते हैं। तो ये एक्सपेरिमेंट से भी अगेन क्या बातें सामने आई, इससे भी ये बातें सामने आई कि हम लोग है ना कई बार कमिटमेंट से बहुत डरते हैं। हम लोग कई बार कोई एक चीज़ को पकड़ के उसमें ऑल इन घुसने में बहुत डरते हैं। जबकि आपने ये चीज़ देखी होगी हिस्ट्री में भी कि जो लोग है ना किसी एक चीज़ को पकड़ लेते हैं उसमें पूरी तरीके से घुस जाते हैं, कई बार वो लोग ही फाड़ के निकलते हैं उसमें। जैसे बर्निंग द बोट का कॉन्सेप्ट है, जैसे हिस्टोरिकली लीडर्स थे शियांग यू, वो क्या करते थे जब लड़ने जाते थे तो अपनी कश्तियों को जला देते थे और उसकी वजह से ही लोग ऑल इन होकर लड़ते थे और कई बार जंग जीत भी जाते थे। 48 लॉज ऑफ पावर बुक में भी इसके बारे में बताया गया है। इसलिए यहाँ साइकोलॉजिकल हैक यही है कि आप ट्राई करो किसी एक चीज़ को पकड़ लो, बाकी सारे बोट्स को बंद कर दो और ऑल इन उसके अंदर घुसो। ये एटीट्यूड से आप काम करोगे तो आप बेटर रिजल्ट्स क्रिएट कर पाओगे। अब इस साइकोलॉजिकल हैक को यूज़ करने के लिए आप तीन चीज़ें कर सकते हो। पहला, एम्ब्रेस कमिटमेंट, कोई एक चीज़ पे फुल कमिटमेंट देने के लिए रेडी रहो। Second, create not to do list, क्या करना है उसके साथ साथ क्या नहीं करना है उसकी भी एक लिस्ट बना लो। सी ऑप्शंस क्लियरली, ये चीज़ याद रखो, ज़्यादातर ऑप्शंस होना आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है, बल्कि कम ऑप्शंस में ही जो एक चीज़ है वही आपको ज़िंदगी में आगे लेके जाएगी, ये चीज़ को समझना। अब आता है नेक्स्ट साइकोलॉजिकल हैक पे, जो है The Foreign language Effect. आपने नोटिस करा है कई बार लोग इंग्लिश में बातें करते हैं या फिर कोई तो एक लैंग्वेज में बात करते हैं, लेकिन जैसे ही उन्हें गुस्सा आता है वो अपनी मदर टंग में चले जाते हैं। गालियाँ देना होता है तो वो हिंदी पे आ जाते हैं या फिर अपनी मदर टंग में गालियाँ देने लग जाते हैं। तो ये ऐसा होता है फॉरेन लैंग्वेज इफेक्ट की वजह से। आप नोटिस करना, हम लोग ज़्यादातर चीज़ें ना अपनी मदर टंग में ही सोचते हैं। जैसे कि मैं इंग्लिश में बात करता हूँ तो मेरी ज़्यादातर थॉट्स है ना इंग्लिश में ही चलेंगे, और अगर मैं किसी भी चीज़ के बारे में बात करने जाऊँगा तो मैं ज़्यादा अच्छे से, ज़्यादा डिटेल के साथ मैं इंग्लिश में ही एक्सप्लेन कर पाऊँगा। अब ये चीज़ मुझे थोड़ी कंफ्यूज भी कर सकती है, लेकिन अगर मैं इंग्लिश में सोचना स्टार्ट कर दूँ जो कि मेरी सेकंड लैंग्वेज है, तो इससे मैं ज़्यादा क्लियरली सोच सकता हूँ। psychology बोलती है ना कि अगर आप कोई दूसरी लैंग्वेज में सोचते हो तो इससे आपकी मेंटल क्लैरिटी बढ़ती है, आप अपने इमोशंस को थोड़ा साइड कर पाते हो और ज़्यादा कैलकुलेटेड रिस्क भी ले पाते हो। इसके ऊपर एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल भी है। एक रशियन अमेरिकन नॉवलिस्ट थे व्लादिमीर नाबोकोव, वो जब अपनी ऑटोबायोग्राफी लिख रहे थे ना तो उन्होंने वो पहले इंग्लिश में लिखा, तो वो बुक ठीक ठाक ही थी, छोटी ही बनी। बट फिर उन्होंने जब उसे अपनी मदर टंग रशियन में ट्रांसलेट करा ना तो उन्हें बहुत ज़्यादा चीज़ें डिटेल में याद आने लग गई, जिसकी वजह से उन्होंने एक रिवाइज्ड एडिशन बनाया 1996 में, जिसे बहुत ज़्यादा सक्सेस मिली। ऐसी आप भी इस हैक का यूज़ कर सकते हो। क्लैरिटी से सोचना है तो अपनी सेकंड लैंग्वेज में सोचना स्टार्ट करो, लिखना स्टार्ट करो, या फिर अगर आपको किसी चीज़ में डिटेल में जानना है और अच्छे से इमोशन समझना है तो अपनी मदर टंग का यूज़ करो। अब आते हैं नेक्स्ट साइकोलॉजिकल हैक और उससे रिलेटेड क्वेश्चन की तरफ, जो है Neumania. आपको पता है 50-100 साल पहले लोगों ने ये चीज़ प्रेडिक्ट करी थी कि 2020, 2024 तक है ना दुनिया पूरी तरीके से बदल जाएगी, फ्लाइंग कार्स उड़ेगी, बिल्डिंग्स पूरी तरीके से अलग बन जाएगी, कार्स अलग बन जाएंगी, इंसान और रोबोट साथ में रहने लग जाएंगे, और ऐसी बहुत सारी नॉवल नॉवल चीज़ें उन्होंने प्रेडिक्ट करी थी कि 2020 के बाद होगी। बट टू बी ऑनेस्ट इतनी सारी चीज़ें आज नहीं हुई है। आज भी आप देखोगे तो हम लोग कई सारे ओल्ड टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि books जो है, अगर books भी देखें तो books बहुत पुरानी चीज़ है, बट आज भी हम books वैसे यूज़ कर रहे हैं। जबकि कई बार लोगों ने सोचा था कि नहीं पूरा डिजिटल हो जाएगा, आप बुक लोग खरीदना ही बंद कर देंगे, ऐसी लोग स्पून खरीदना बंद कर देंगे, ऐसी कई सारी अनरियलिस्टिक चीज़ें लोगों ने सोच के रखी थी जो कि नहीं हुआ। क्यों? वेल इसके पीछे यही psychology का कॉन्सेप्ट है जिसे बोलते हैं Neumania. कई बार हम लोग ना जो नॉवल चीज़ें होती हैं, नई चीज़ें होती है, उसकी तरफ अट्रैक्ट बहुत होते हैं और हमें ना उसको जितनी उसकी वैल्यू होती है उससे ज़्यादा वैल्यू देते हैं। जैसे कोई नया गाना आया तो हम उसकी तरफ बहुत अट्रैक्ट होते हैं, जबकि हो सकता है नए गाने जो पुराने सॉन्ग से बहुत ही ख़राब रहे, बट स्टिल हम लोग नए गाने को ज़्यादा सुनते हैं, नई कार की ज़्यादा वैल्यू करते हैं, नए लोगों की ज़्यादा वैल्यू करते हैं, जबकि शायद पुराने लोगों की ज़्यादा वैल्यू हमें करना चाहिए। अब इससे रिलेटेड अर्थ ये भी बोलते हैं ना कि देखो आने वाले फ्यूचर भी जो होगा ना वो नॉवल मतलब नई चीज़ें और ओल्ड चीज़ों का मिक्सचर ही होगा। ऐसा नहीं होगा कि books पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगे और हम लोग पूरा डिजिटल हो जाएंगे, या फिर ऐसा भी नहीं होगा कि हम पुरानी चीज़ें यूज़ करते रहेंगे। ये दोनों में से जो जो सबसे बेस्ट चीज़ें हैं ना वही लॉन्ग टर्म में सस्टेन करेगी और आपको भी उसके ऊपर ही फोकस करना चाहिए। नई चीज़ों से ज़्यादा अट्रैक्ट होने के बजाय उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करो जो ज़्यादा वैल्यूबल है। अब देखो ये तो हुए पूरे नौ psychological कॉन्सेप्ट जिसके बारे में मैंने इस वीडियो में आपको बताया। ऐसी मैंने 21 और psychological कॉन्सेप्ट और क्वेश्चंस अपने प्रीवियस वीडियोस में बना के डाले हुए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं चेकआउट किया तो जाके ज़रूर चेकआउट कर देना, उसके लिंक मैंने आई बटन और डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है। और अगर आप चाहते हो the art of thinking clearly इस बुक से जो 99 टोटल psychological fallacies बताई गई है उसमें से ये और fallacies आपके साथ शेयर करूँ तो यार इस वीडियो का कम से कम दस हज़ार लाइक तक तो ज़रूर पहुँचा देना और कमेंट करके बता देना, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।